हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको जानकारी देने जा रहे हैं उड़हल फूल के बारे में। दोस्तों, ये हमारा उड़हुल का फूल है और ये बिल्कुल मर चुका है। आप जो देख रहे हो, सिर्फ इनकी पत्तियाँ हरे हैं और ये पूरी तरह से ख़राब हो चुकी है। आप देखिए कि यहाँ पर किस तरह से हमारा इसमें मिली पग का अटैक आई हुई है, इसमें चींटियाँ का अटैक आई हुई है और इनके इस तरह से हमारे पीले पत्ते जो हैं वो इनके को मिली पग ने खाकर आधा खा गया है और आधा खराब कर दी है और इस तरह से इसमें घने रूप से मिली पग लगी हुई है। दोस्तों, हम बताते हैं कि आप देखिए कि इन, इनमें किस तरह से हमारा मिली पग घनघोर रूप से छाई हुई है। क्योंकि अब इसको करना क्या होगा, सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि इसमें अगर मिली पग इतनी सारी अटैक आते हैं तो आपको कटिंग करना होगा। सबसे पहले हम प्लांट्स को तो ना तो फेंक पाएंगे और ना ही इसको कुछ कर पाएंगे, क्योंकि हम आपको दिखाते हैं कि मिली पग किस तरह से हमारे गुल्हड़ का प्लांट्स में आया है। यहाँ पर देखिए, इस तरह से हमारा गुल्हड़ में, जिसे हम लोग उड़हुल बोलते हैं, उड़हुल के प्लांट्स में मिली पग का अटैक आई हुई है। इस तरह से देखिए कि हमारी चारों तरफ से इस फंगिसाइड को हम कैसे दूर करेंगे, किस तरह से दूर करेंगे। इसकी मिट्टियां से आ रही है और ये पौधे को बिल्कुल भी बढ़ने नहीं दे रही है। क्योंकि और भी मैंने उड़हुल का फूल जो लगाई हूँ दोस्तों, उसमें कलियां ही कलियां आ रही है और फूल भी खिल रहे हैं, लेकिन इस उड़हुल के फूल में हमारा एक भी कलियां नहीं बनी हुई है और ये बिल्कुल जस का तस हमारा प्लांट्स है। आप देख सकते हो कि हमारा प्लांट्स में एक भी कलियां कहीं से भी नज़र नहीं आ रही है। लेकिन इसमें हमें ढेरों कलियां पाने के लिए क्या ऐसा ट्रिक अपनाना होगा दोस्तों, जो मैं आपको आज अपनी वीडियो पर बताऊंगी। दोस्तों, आप मेरी वीडियो पर नए हो तो मेरी वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। जैसे कि हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ पर देखिए हमारे इस उड़हुल का फूल में पिंक कलर का उड़हुल आई हुई है और इसमें देखिए कलियां भी अधिक मात्रा में लगी हुई है दोस्तों। और यहाँ पर देख सकते हैं बहुत सारी इसमें फ्लावर भी खिल रहे हैं, क्योंकि एक छोटा सा गमले में मैंने लगाई हूँ और इसमें फ्लावरिंग के साथ साथ इसमें देखिए यहाँ पर कलियाँ भी बहुत ही अधिक मात्रा लगी हुई है। उसके बाद हम बात करते हैं चाइना उड़हुल के प्लांट्स के बारे में। तो यहाँ पर देखिए ये भी हमारे चाइना उड़हुल का प्लांट्स है, जो देखिए कि कितने घनघोर रूप से मैंने इसमें ट्रिक अपनाई थी, जिससे के कारण से यहाँ पर देखिए कलियाँ ही कलियाँ और ये हरे भरे घने रूप से बड़े हो गए हैं। और इस प्लांट्स में देखिए हमारा फ्लावरिंग भी बहुत ही अच्छी तरह से पकड़ी हुई है, क्योंकि यहाँ पर देखिए मैंने बहुत सारी इसमें कलियाँ दिखा रही हूँ जो आप देख पाओगे कि यहाँ पर कितनी सारी कलियाँ बन रही है, कलियाँ बन रही है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हमारे पौधे में देखिए इस तरह से कलियाँ छोटे-छोटे बहुत ही अधिक मात्रा में आई हुई है दोस्तों। लेकिन ये हमारा प्लांट्स में एक भी कलियाँ नहीं आई हुई है। तो आपको करना क्या होगा, सबसे पहले इस तरह का कटर आपके पास होगा अगर तार काटने वाले, तो उससे आपको इस प्लांट्स को कट कर लेना होगा। आप चारों तरफ से इसको कटिंग कर ले, क्योंकि कट करने से क्या होगा दोस्तों कि हमारा फंगिसाइड तो थोड़ा सा कम हो जाएगी। उसके बाद हम इस पर छिड़काव के लिए भी आपको बताऊंगी कि बरसात के मंथ में आप छिड़काव किस चीज़ से करोगे, नहीं तो ये प्लांट्स हमारा बिल्कुल, देखिए यहाँ पर बहुत ही अधिक मात्रा में यहाँ पर मिली पग लगी हुई है दोस्तों। क्योंकि अगर इतनी सारी मिली पग अगर पौधे पर अटैक आएगी तो पौधा बिल्कुल मरने का कागार में तो हो जाएगा, लेकिन इसको हमें बचाने के लिए कुछ ऐसा ट्रिक भी तो अपनाना होगा, क्योंकि मरते हुए पौधे को बचाना आपका काम है। नहीं तो दोस्तों हमारा प्लांट से एकदम गमले से ख़राब हो जाएगी। इस तरह से देखिए मैंने कितने सारे, तो दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर कटिंग कर दी हूँ। और भी आप अगर चाहोगे तो इसको छोटे-छोटे जो भी पत्तियाँ लगी हुई है उसको आप कट कर कर हटा ही दे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि पौधे अगर फ्रेश हो जाएगी और एक भी मिली पग नहीं लगेगी तो हमारा प्लांट्स बच सकती है। क्योंकि मरते हुए पौधे को, और इनकी देखिए इनकी जड़ में क्या हुआ है दोस्तों, आपको सबसे पहले हम दिखाते हैं। इनको जड़ का भी केयर करना हमारा काम है, नहीं तो देखिए यहाँ पर चींटियाँ कितनी सारी निकल रही है और इस चींटियाँ जब हमारी प्लांट्स में लग जाएगी तो ये हमारे पौधे को खा जाएगी। तो यहाँ पर आपको डिटोल की मदद लेनी होगी, क्योंकि डिटोल हमारा प्लांट्स पर बहुत ही बढ़िया काम करती है। नहीं तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पर कितनी सारी चींटियाँ जो हैं आप अच्छी तरह से देख सकते हो। तो दोस्तों हम आपको बता रहे थे ये हमारे पास है बीट, ये मार्केट में आपको मिल जाएगी और थोड़ी महंगी भी मिलती है तो भी चलेगा, क्योंकि हमारे बॉडी पर जिस तरह से ये हमारा बीट काम करती है उसी तरह से हमारे पौधे पर भी ये काम करती है। तो आपको डालना कैसे है, किस तरह से डालना है, सो मैं आपको आज डालकर बताऊंगी, क्योंकि आप इसकी मदद ले लें तो इससे आपका प्लांट्स हेल्दी और बढ़िया हो जाएगी। तो चलिए हम आपको डालकर दिखाती हूँ कि कैसे आपको डालना है। तो देखिए इस तरह से आपको कट कर लेना है। कट करने के बाद आपको जैसे कि आप गाजर घसते हो उस तरह से आप छोटे छिद्र से इसको घसना है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह से, यहाँ पर मैंने जैसे गाजर घसती हूँ उसी तरह से मैंने बीट को यहाँ पर घस ली है। अब आपको डालना कैसे है, इसको डालना है आपके पौधे और आपके गमले में। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बात करते हैं कि इस गमले में आपको करना क्या होगा। तो हम मिट्टी को गुड़ाई कर लेते हैं। इस तरह से मिट्टी को गुड़ाई कर लिए हैं। देखिए चारों तरफ से गुड़ाई कर ले ताकि मिट्टी बैठी हुई हमारा जो है वो अच्छी तरह से यहाँ पर इसमें हमारा मिट्टी अच्छी तरह से ग्रोथ कर सके। और यहाँ जो चींटियाँ लग रही है दोस्तों, इस पर भी हम आपको बताते हैं कि आपको ध्यान देना होगा, नहीं तो दोस्तों ये हमारा प्लांट्स बिल्कुल मरने की कागार में हो गई है। अब चलिए आपको डालना कैसे है, तो देखिए इस तरह से हमारा जो बीट है, अब आपको इसको कंप्लीट इस तरह से आपको राउंड कर देना है, ताकि जो भी चींटियाँ हैं वो इसमें नहीं लग, लगेगी। नहीं तो दोस्तों आप समझोगे कि इसमें डालने से तो चींटियाँ हमारी और भी आएगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हम इसमें चींटियाँ को आने से ही रोक रहे हैं। ये बीट डालने से आपका चींटियाँ बिल्कुल भी नहीं लगेगी और ये बहुत ही बेहतरीन तरीके से पौधे हो जाएगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर गोल आकार बनाकर इस तरह से डाल दी है और पौधे को चारों तरफ से आप पहले गुड़ाई कर ले, उसके बाद ही आप इस चीज़ को यूज ले, ताकि ये प्लांट्स पर अच्छी तरह से ग्रोथ करे। तो मैं आपको फिर बताऊंगी। मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर अच्छी तरह से राउंड कर कर बिछा दी हूँ। अभी इस तरह से बिछाओ और देखिए हमारा चींटियाँ जो है इधर उधर घसक रही है, भाग रही है। उसके बाद हम बात करते हैं इसी का लिक्विड फर्टिलाइज़र। दोस्तों मैंने यहाँ पर बनाई हूँ, अब आपको इस फर्टिलाइज़र को भी यूज करना है। अगर आप चाहोगे तो इसमें आप छिड़काव भी कर सकते हो, क्योंकि ये जो हमारा बना हुआ है लिक्विड है, जो मैंने कई दिनों से बनाकर बीट की मदद से इसमें मैंने रखी हूँ, उसी तरह से आप इस पर छिड़काव भी कर सकते हो। दोस्तों हम आपको दिखाते हैं इस पानी में आपको दो बूंद डिटोल मिला देना होगा, क्योंकि डिटोल की मदद से हम प्लांट्स पर अगर डालते हैं तो वो क्या होगा कि हमारा प्लांट्स बहुत ही बढ़िया होगी और इसमें छिड़काव की मदद भी करेगी। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर डालकर बताई हूँ, अब आपको इसको फिर से मैं बताऊँगी। सबसे पहले हम छिड़काव करने के बारे में बता रही हूँ। तो देखिए इस तरह से आप भरकर स्प्रे वाले पंप पर इस पर छिड़काव करें ताकि ये हमारा प्लांट्स अच्छी तरह से ये ग्रोथ करे और इसको बचाना है। तो मैंने देखिए पूरे प्लांट्स पर इसको छिड़काव कर दी हूँ। अब आपको करना क्या है, इसको जैसे कि मैंने तो यहाँ पर बीट डाल दी हूँ, लेकिन अब इस प्लांट्स को इस तरह से मिट्टी को ढक दे ताकि ये हम, मैंने यहाँ पर सूखी ड्राई करके डाली हूँ। जैसे कि इसको मैंने पानी से भिंगाई नहीं हूँ दोस्तों, क्योंकि बरसात की मंथ चल रही है और इस मंथ में पानी डालना बहुत ही पौधे के लिए नुकसान और हानिकारक है। इसीलिए मैंने पानी डालूँगी कल या परसों, क्योंकि बरसात हो रही है, थोड़ा बहुत बरसात हो ही जाती है, इसकी वजह से ये प्लांट्स का मिट्टी जो है वो बहुत ही गीली है। तो इसी तरह से मैंने इसको ढक दिया है। अब ये प्लांट्स को आप देख सकते हैं कि कितने सुंदर देखने में लग रही है। अब ये अलग ग्रोथ करेगी और ये उसी तरह से जिस तरह से हमारा पिछले वाले उड़हुल का प्लांट्स फ्लावर दे रही है, उसी तरह से ये भी प्लांट्स हमारा प्लांट्स पंद्रह से बीस दिनों में फ्लावर देना स्टार्ट कर देगी। दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा तो आप मेरी वीडियो को करना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय।